Saturday था, मैं अपने दोस्त के घर पे गया हुआ था हम ऐसे ही typical सी daily life की बाते कर रहे थे मेरे दोस्त के घर के पास में ही एक जंगल है तो हम दोनों ही अपने dogs को लेके वहाँ पे चले गए हमने काफी time तक उस जंगल को explore किया और देखते देखते ही रात हो गई हम लोग बहाँ से निकल ही रहे थे कि तभी हमारे dogs काफी अजीब तरीके से behave करने लगे और तभी वो दोनों ही एक दूसरे direction में भागे उदर हमने देखा कि जमीन पे एक आदमी गिरा पड़ा है and the strange thing was कि उस आदमी ने एक pig mask पैना हुआ था लेकिन हम जैसे ही उसके पास गए वो आदमी अचानक से खड़ा हो गया उसने अपना मास्क उतारा उसकी आँके बहुत ही अजीब थी दैन उसने अपने पॉकेट में हाथ डाला और उदर से एक चाकू निकाला जैसे ही हमने देखा हम वहाँ से जल्ली से भागे मैं अपने दोस्त के साथ उसके घर में गुच गया और उसके डैड को सब कुछ बताया कुछी देर बाद वो आदमी मेरे दोस्त के घर तक आ गया और वो बहुत ही तिस तिस से चिला रहा था वो कह रहा था कि वो हमें मार देगा मेरे दोस्त के डैड ना उसे वांड किया लेकिन वो नहीं माना और मजबूरी में आगे उन्हें उस आदमी को शूट करना पड़ा वो आदमी एक्चलि में एक मेंटली इल आदमी था और उसने कुछी देर पहले अपनी बीवी का मर्डर किया था